Kundru ki sabji ये बनने के बाद बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है। ना सिर्फ ये स्वादिष्ट होती है बल्कि ये काफ़ी लाभदायक भी होती हैं। हरी सब्जी का सेवन करना वैसे भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। उनमें से एक है ये कुंदरू। कुंदरू के अंदर vitamin B1, B2, iron, calcium, न जाने और कितने गुणकारी तत्व मौजूद होते हैं। ये डायबिटिक पेशेंट को हाईली रिकमेंड की जाती है क्योंकि इसके अंदर ग्लूकोज 6 फास्फेट तत्व होता है जो कि उस ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में काफ़ी लाभदायक होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। कुंदरू को आप अपने आवश्यकता अनुसार काट सकती हैं, चाहे गोल, चौरस या 8 भागों में भी। यहाँ पर मैंने medium size का प्याज काटा हुआ है बारीक और उसमें हरी मिर्च और 4 टमाटर घिस के रखे हुए हैं। यहाँ पर मैंने लोहे की कढ़ाई का इस्तेमाल किया है क्योंकि लोहे की कढ़ाई यूज़ करने से आयरन मिलता है जो कि हमारे बालों और आँखों और हड्डियों को मजबूत करने के लिए काफ़ी अच्छा होता है। यहाँ पर मैंने 2 बड़े चम्मच तेल यूज़ किया है। आप कोई सा भी रिफाइंड ऑयल यूज़ कर सकती हैं या फिर आप इसकी जगह पर सरसों का तेल भी यूज़ कर सकती हैं। इस सब्जी को आप किसी भी ऑयल में बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने आधा छोटा चम्मच जीरा डाला है, उसमें थोड़ी सी अजवाइन भी डाली है। साथ में आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे राई के दाने डाले हैं। जब ये चटक जाए तब इसमें मैंने हींग डाला है। हींग भी मैंने आधा छोटा चम्मच हींग डाला है। अब इसके बाद में यहाँ पे मैंने कुछ कड़ी पत्ते डाल दिए। कड़ी पत्ते को मीठा नीम भी बोलते हैं और ये ब्लड को प्योरीफाई करने में काफ़ी यूज़ अच्छा होता है। अब यहाँ पर मैंने प्याज डाल दिया है। प्याज में मैंने 4 हरी मिर्चें काट के रखी हुई थी। अब इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। इसी तरीके से हिलाते हुए इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है प्याज को। अगर आप लो बीपी और लो शुगर के पेशेंट हैं तो प्लीज़ आप इस सब्ज़ी को ना खाएं क्योंकि ये इन पेशेंट्स के लिए सब्ज़ी लाभदायक नहीं होती है। क्योंकि ये सब्ज़ी मैं लंच बॉक्स में भी पैक करके देने वाली हूँ, तो इसलिए मैंने परांठों के लिए आटे में नमक और थोड़ी सी अजवाइन डालकर इसको गूँथ के रख लिया है। प्याज भुन जाने पर यहाँ पर 1 छोटा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालें। आप लहसुन अदरक नहीं खाती हैं तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं इसके अंदर, क्योंकि लहसुन अदरक भी हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है, तो इसे हमें यूज़ करना चाहिए। बट आप नहीं करते हैं तो मत खाइए, इसे अवॉइड करिए और इसको हिलाते हुए इस तरीके से प्याज में मिक्स करके भून लें 1 मिनट तक। अब मैंने यहाँ पे डाइस्ड किए हुए आलू काट के रखे हुए थे 3 medium size के, तो मैंने इसके अंदर डाल दिया है क्योंकि आलू बच्चे जनरली खा लेते हैं सब्जी के साथ में और सब्जी का मिनरल्स, आयरन और अदर विटामिन्स जो हैं वो उसके अंदर आलू के साथ में उनको खाने में मिल जाते हैं।
यहाँ पे मेरे आलू को मैंने सौते कर लिया था। अब इसी के ऊपर मैं ये कटी हुई सब्जी जो है सारी डाल लूँगी और इसको भी इसी तरीके से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद में मैं इसके अंदर कुछ सूखे मसाले ऐड करूँगी। रखें, ये सब्जी बनाते टाइम आपको अपनी गैस को धीमी आंच पर रखना है, यानी कि स्लो फ्लेम पर रखना है इसको। आप देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से करछी की सहायता से सारी सब्जी को आपस में मिक्स कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने अभी तक नमक नहीं डाला है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आधा किलो कुंदरू यूज़ किए हैं, उसके साथ में 3 छोटे साइज़ के आलू काट के डाले हैं। इसमें मैं आधा छोटा चम्मच नमक डालूंगी। इसके अंदर मैंने आधे छोटे चम्मच से भी कम मैंने रेड चिली पाउडर यूज़ किया है। इसके अंदर मैंने आधा छोटे चम्मच से भी थोड़ी कम हल्दी डाली है। हल्दी ज़्यादा डालने से इसमें पीला पीला ज़्यादा हो जाता है। इसमें मैंने आधा चम्मच धनिया पाउडर डाला है। धनिया पाउडर इसलिए डाला है क्योंकि वो मॉइस्चर जो होता है उसको ऑब्जर्व कर लेता है। यहाँ पे मैंने कश्मीरी रेड चिली का पाउडर यूज़ किया है, वो रंग देता है सब्जी में बहुत ही अच्छा, तो वो भी मैंने आधा छोटा चम्मच डाला है। इसी तरीके से इन सभी मसालों को सब्जी के अंदर मिक्स कर दें और इसको फिर ढक के रखें। ढकने से पहले आप, क्योंकि मैं यहाँ पर लोहे की कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ, आप जो सी भी कढ़ाई यूज़ करती हैं इस सब्जी को बनाने के लिए, उसके अंदर थोड़ा सा पानी छिड़का के पहले डालें ताकि सब्जी नीचे चिपकेगी भी नहीं और स्टीम प्रोसेस के थ्रू इसके अंदर ये सब्जी अच्छे से पक पाएगी। आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर सब्जी को के अंदर सारे मसाले मिक्स कर लिए हैं। अब इसके ऊपर मैं हल्के हाथ से छिड़कते हुए पानी डाल रही हूँ। अब सब्जी को मिक्स करके इसको किसी भी ढक्कन से, जिससे कि सारी सब्जी कवर हो जाए, इस तरीके से ढक दें और इसके ऊपर भी थोड़ा सा पानी डाल दें ताकि जब वो पानी भाप बन के ऊपर आएगा तो ऊपर से जो पानी होगा वो उसको स्टीम प्रोसेस के थ्रू एक दबाव देगा। ठीक है, इस तरीके से आप 15 मिनट के बाद में सब्जी को ढक्कन हटाकर दोबारा से इसे मिक्स करें। और हरी सब्जी में अगर आप कोई सी भी हरी सब्जी बनाती हैं, उसके अंदर आलू डालती हैं, तो उस सब्जी को चेक करने का सबसे अच्छा तरीका है कि उसके अंदर जो आलू हैं वो पके हैं कि नहीं पके हैं। और वो आलू कैसे चेक करेंगे कि आप पहले सब्जी को सारा मिक्स करें, फिर उसके अंदर से कोई सा भी एक आलू उसको कट करके देखें। अगर वो इजीली कट हो जाता है आपके इस करछी से, तो इसका मतलब वो आलू पक चुके हैं। अब सब्जी को भी इसी तरीके से ही साइड में लेके थोड़ा सा कट करके देखें, तो आप देखेंगे अगर वो इजीली कट जाता है तो इसका मतलब वो सब्जी भी पक चुकी है। क्योंकि यहाँ पे सब्जी अब पक चुकी है तो मैं अब इसमें जो मैंने टमाटर घिस के रखे हुए थे उसको डालूंगी। आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरीके से पहले सारी सब्जी को साइड किया है। अब यहाँ पर मैंने जो घिसे हुए टमाटर रखे हुए थे उसको डाल दूंगी।
टमाटर यहाँ पे मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये सब्जी में इसके टेस्ट को और भी अच्छे से एनहेंसमेंट कर देता है। अब सारी सब्जी को ढककर टमाटर से इस तरीके से मैं ढक दूंगी ताकि टमाटर नीचे पक जाए और सब्जी और स्टीम के थ्रू पक जाए। अब इसी तरीके से अब यहाँ पे पानी आपको बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, उसी ढक्कन से इसको वापस से ढककर रख दें और ना ही ढक्कन के ऊपर भी अब आपको दोबारा पानी नहीं डालना है। अब इसको 10 मिनट के लिए, कम से कम 10 मिनट के लिए धीमी आंच पर, यानी कि जितना स्लो आपका गैस चलता है उतने ही स्लो गैस पे आपको इसको ढक के रख देना है। क्योंकि यहाँ पे मैं इसको सुबह नाश्ते के लिए बना रही हूँ तो मैंने आटा गूँथ के रख लिया है और चौरस परांठे बना लिए हैं। इसमें मैंने नमक और अजवाइन ऐड किया हुआ है। अब यहाँ पे मेरे कुछ परांठे भी सेक के रेडी हो गए हैं क्योंकि मुझे लंच बॉक्स भी पैक करके देना है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे कुछ परांठे भी सेक लिए हैं। 10 मिनट के बाद में आप इस ढक्कन को दोबारा से हटाकर सब्जी को आपस में मिक्स करें। आप देखेंगे कि जो नीचे टमाटर दबे हुए थे वो अब पक चुके हैं। तो अब सारी सब्जी में वो टमाटर भी मिक्स हो जाएं, इसलिए अब इस सारी सब्जी को उस करछी की सहायता से मिक्स कर लें और फिर से इसको दोबारा से इसी तरीके से ढक कर रखना है, क्योंकि यहाँ पे हमने मसाले पहले ही ऐड कर दिए थे सब्जी के अंदर और टमाटर हमने बाद में डाले हैं। टमाटर अब हमारे यहाँ पे पक चुके हैं, लेकिन आप जानते हैं कि टमाटर के अंदर खट्टापन होता है और वो खट्टापन सारी सब्जी के अंदर मिक्स हो जाए, यानी कि उस टमाटरों के अंदर भी वो मसाले मिक्स हो जाएं और उन जो टमाटरों का खट्टापन है वो सारी सब्जी के अंदर मिक्स हो जाए। तो इसलिए आप फिर से इसको मिक्स करके ढक्कन से वापस से ढक कर 7 या 8 मिनट, घड़ी के अंदाजे से नहीं, बट इसको ऐसे ढक के रख दें और देखिए सब्जी बनके तैयार है। मैं यहाँ पर आपको रिकमेंड करूँगी कि आप इस सब्जी में आधा नींबू ज़रूर डालें, छोटा आधा नींबू काट के ज़रूर डालें, क्योंकि ये टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। खुश रहें, व्यस्त रहें।